थेत्रिय कार्याल है करमचारी भविशनरी सकतन जबलपूर के सभी करमचारी अधिकारी गन एवं मेरे सभी सहकर्मियों को बहुत-बहुत EPA Foundation Day 1st November की सुबकामना है कोई भी हमारा सदस किसी भी समस्या के साथ आता है तो हम यह पेक्षा करते हैं अपने करमचारी आधिकारियों से कि वो ट्रावल एक्स्ट्रा माइल टू हेल्प देम इस अफसर पर मैं याद करना चाहूंगा हमारे दो करमचारी जो पिछले वर्स हमारे साथ थे श्याम डूमार हमारे MTS थे और एक मिस्टर मोतीलाल कोरी सेक्षन सुपरवाइदर थे जिनका आकस्मिक निधन हो गया तो उनको उनके परिवार के साथ हमारी बहुत सांतवना है और हम लोग उनके साथ खड़े हैं और सारा EPF परिवार आज के दिन Foundation Day में उनको याद करता है सभी करमचारी और अधिकारी और जितने भी हमारे सहकर्मी हैं उनसे मैं अपील करना चाहूंगा कि वो जादा से जादा उत्तम सिवा परदान करने के लिए तत्पर रहें पेंसन सेक्षन में हमारे यहां वयो वृद्ध लोग आते हैं और उनकी विभिन परकार की समस्याएं होती हैं जैसे एक नया इनिशेटिव हम लोगों ने लिया है कि हम लोगों ने वीलचेयर अपने आफिस में रखवाया है और आफिस बिलडिंग के अंदर जहां भी उनक रखता होती है उनने जाना होता है वीलचेयर के माधन से उनको ले आया जाता है हम यह इंसे ओर कर रहे हैं कि हमारे सभी पेंसन के जो केसे हैं वो डे आफ रिटायर्मेंट पे ही सेटल हो जाएं यह एक नया इनिशेटिव है और बहुत से केसे को हमने डे आफ रिटायर्मे और साथ में जो अन्य बेनिफेट, अन्य लाज पीएफेक्ट 1952 के तहट मिलते हैं, वो उज परिवार को हमने मुहिया करवाया. आज की तारीक में भविशन निदी के समक्ष सबसे बड़ी चुनाती है, इसके सबस्क्राइबर बेस को बढ़ाना, और इसके लिए हमें जो एक्जिस्टिंग सबस्क्राइबर हैं, उनको बेटर और टाइम बाउंच सर्विसेज प्रोवाइट करने होंगे. ओवराल, EPFO में जो डॉक्यूमेंटेशन है और इन्फोर्मेशन सेरिंग है, वह बहुत ज़्यादा इजियर हो गया है, बहुत ज़्यादा सिंपल हो गया है. इसे नाकेवल समय की बचत होती है, इसे स्पेस की भी बचत होती है, इसे मैन आवर की भी बचत होती है. इपी अपो में जो ट्रांसफर्मेशन हो रहे हैं और फिल्ड ओफिसेज ने जो इफर्ट किया है उसको रिकगनाईज करने के लिए हर साल इपी अपो के स्थापना दिवस पर उनको रिवार्ड और अवार्ड देकर प्रोथसाहिद किया जा रहा है मेरे पास का एक इस्टैबलिस्मेंट है उसमें एक वेक्ति का क्लेम जो था पास होने के बाद हमारे ही कारले में वो पैसा वापस आगया उसके अकाउंट जीरो नहीं लग पाया था वो आया वेक्ति बहुत परिशान हो रहा था वो मुझे तीन दिन के अंदर पैसा चाहिए म मैं तुरंत गई वहां से सहाब से बात करी उसके आई शनुभाग में गई उस पैसे को वापस लिया उसी उसी दिन हमने उसको क्रेड दिया उस बैठ्थी को महीं बैठा के रखा और हमने उस क्लेम को सटल करा आप सबको EPFO की स्थापना दिवस में अविनंदन ग्यापन करता हूँ अलपस हमें मध्ये मेंबर को घुगतान करने में सक्ष्यम हुए हैं तो था देश की प्रगती में सौजो करते हुए EPFO आज बधाई की पात्र है जय हिन उपर का जो पोर्शन है अकॉंट सेक्षन का है एक से लगा के आठ सेक्षन है यहां पर अंसदाताओं का नाम सुधार आप लाइन और अनलाइन दोनों प्रकार्टे होते हैं और हमारी जो समस्या है आपस में कोई छुट्टी पे चला गाया तो वो भी हमें एक रूफरे के तास बदन के उसका भी निराकरण कर देते हैं वह भुष निदी यानि नीजी कामकारों के लिए सरकारी गुर्लक जिस परकार आदमी अपनी नीजी बचत से अपनी आपात इस्तिती में और ज़रूरी कार्यों में उसका इस्तिमाल करता है उस पर आप होश निदी से भी उस को समय समय पर साहता मिलती है दावो के तोरिट निफ्टान से एक तरफ जहां हम अपनी कार्यद शम्ता को बढ़ा लेते हैं वहीं दूसी तरफ लोगों उसमय पर पैसा देके उनकी दुआओं को हमें बोनस के रूप मिलती है जो हमारी वास्त्विक भोईशनीदी की तरह होती सरसोती सिस्यु मंदिर सेडोल की सिक्षिका आई हुई थी अपने अंतिम भुक्तान प्रकरण के लिए उनका पहले हमने प्रयास किया कि ओनलाइन प्यारों से प्रकरण कर दिया जाए लेकिन उनका जो है नंबर मुबाइल नंबर जो है उससे लिंक नहीं धाधार से तो फि प्रकरण कर दिया उनके स्कूल में और उनसे कहा कि यह प्रारूप 19 इनका भर गया तो उन्होंने क्या एक एक संदेश बाहत के हां से और क्लेम भेजा और उनका हमने निराकरण कर दिया वह बहुत संतोज भाव से गई क्योंकि उनके पती जुते हास्पिटल में आई सुमे पैसे की बहुत आशकता थी तो इस बार हमारी के नई पहल है कि हम जो अच्छे कार हैं जो हमारे आफिस में हो रहे हैं उसको हम आगे लाए और उस कार के जरिये हम दूसरे लोगों को भी मोंटिवेट करें और चुकि हम लोगों का जो इंट्रक्शन है जिनके साथ हमारे इ जूरी है और जिन्दगी में जूकि हम बदलाओ लाने के हमारे पास एक आउसर दिया है तो हमारी ये कोसिस रहती है कि हम उनके जिन्दगी में कुछ अच्छा बदलाओ लाए और साथ साथ में हमारे ग्राउंड फोर पर रीक्रेशन फैसलिटी भी है जहां पर टेबल टेन हैं आप चाह के बाद देख सकते हैं बगाईदा बहुत सारी लोग उसका इंजॉयमेंट लेते हैं जीम की फैसिलिटीज हैं माईलाओं के लिए एक अलग से सेल बनाया हुआ है कि अगर कभी उनको जरुवत पड़ती है कुछ ऐसी हेल्स रिलेटेड को जिसू होते हैं तो उनको कार में भी अवरोधना हो और उनके जो परस्नल और प्रफेशनल लाइफ्स हैं वो भी अच्छे से मैनेज हूँ तो इस पेंशनर्स आते हैं और पेंशन हैं बुढ़े आते हैं बच्चे आते हैं बुजर्ग महिलाएं आती हैं तो जिनको अगर हम अपना कार बस थोड़ा एक यूमेंट टस्स से करें थोड़ी उनकी परिसानी को समझें थोड़ी उनकी प्रॉब्लम को समझें तो डेफिनिटली तो हमारा उदेश था उसको सफल कर पाएं धन्यवाद